Hi friends, thank you for watching. मैं Aniel K Kumar imprint NLP master life coach आज आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि self image किस तरह वो तैयार होती है, किस तरह वो डिस्ट्रॉय होती है। आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि पॉजिटिव self image के क्या एस्पेक्ट होते हैं और उसका हमारी ग्रोथ, सफलता, समृद्धि पे किस तरह का असर पड़ता है। साथ ही हम सीखेंगे कि self image किन किन डायमेंशन से बनती है और उस पे किस किस तरह का हम इवेल्युएशन करते हैं। चलिए टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। दोस्तों, जब हमारी self image पॉजिटिव होती है तो हम खुद से प्यार करने लगते हैं, हम दूसरों को खुश करने की परवाह नहीं करते और हम अपने आप को सेटिस्फाई करने पर काम करने लगते हैं। हम इस बात की भी परवाह छोड़ देते हैं कि दूसरे आपके बारे में क्या सोचेंगे और क्या कहेंगे, दूसरे लोग हमारे बारे में क्या नकारात्मक बोलते हैं उन पर हम विश्वास नहीं करते, हम उन पर विश्वास करने लगते हैं जो अपनी self image को बड़ा करने में सहायता करते हैं। पॉजिटिव self image बनने से जीवन आसान हो जाता है। चारों तरफ के नेगेटिव एनवायरनमेंट होने के बावजूद भी आप अपने आप को पॉजिटिव रख सकते हैं और आप अपनी सोच का दायरा बढ़ाते हैं और आप वो कर पाते हैं जिसको दूसरे लोग असंभव समझे बैठे हुए हैं। पॉजिटिव self image होने से आप जीवन के बारे में अधिक सहज हो जाते हैं और यह आपके आंतरिक तनाव को कम करता है, यह आपका सामाजिक दायरा बढ़ाता है और स्वाभाविक रूप से ही लोगों को आपकी ओर आकर्षित करता है। आप अपनी क्षमताओं को पहचानने लगते हैं और कठिनाइयों और चुनौतियों के लिए अपने आप को तैयार कर पाते हैं और इससे सफलता की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। दोस्तों, अब हम बात करें कि किस तरह से ये self image आपकी मानसिकता पर निर्भर करती है और जैसी आप मानसिकता बनाते हैं वैसी ही आपकी self image बनती चली जाती है। इसके बेसिक तीन एलिमेंट्स में इसको बांटा गया है। पहला एलिमेंट है कि आप जो कुछ भी देखते हैं, जो कुछ भी सुनते हैं, उन सिचुएशंस को कैसे परसीव करते हो और कैसे रिसीव करते हो, और आपका ये रिसेप्शन और आपका ये परसेप्शन आपके अंदर एक स्टेट ऑफ माइंड बनाता है जो आपके अपनी self image के प्रति आप कैसा सोचते हो वो उसी तरह से आपकी self image को डेवलप करता है। दूसरा एलिमेंट है कि आप ये सोचते हैं कि आपके बारे में लोग क्या सोच रहे होंगे और वो क्या परसीव कर रहे होंगे, आप उनके परसेप्शन को समझने की कोशिश करते हैं और उसके बेस पे भी अपनी self image को तैयार करते हैं। और तीसरा एलिमेंट है कि आप अपनी तुलना अपने किसी आइडियल व्यक्ति के साथ करते हैं जैसा आप बनना चाहते हैं और उसके बेस पर भी आप अपनी self image को इवेलुएट करते रहते हैं और उसको क्रिएट करते रहते हैं कि आप कैसे हैं। दोस्तों, इसी तरह से एक व्यक्ति जब अपनी self image बनाता है तो self image को इवेलुएट करने के लिए वो छह हिस्सों में बांटा गया है, किस किस तरह से वो अपनी self image को इवेलुएट करता है। फर्स्ट वन है फिजिकल डायमेंशन। जी हाँ, वो व्यक्ति अपने बारे में, अपनी फिजियोलॉजी के बारे में, अपने फेशियल अपीयरेंस के बारे में, अपने एक्सटीरियर के बारे में क्या सोचता है, वो कैसा है, वो सुंदर है या अगली है, वो काला है या गोरा है, वो किस तरह का दिखता है, वो उस चीज को लेकर के, उस कॉन्सेप्ट को लेकर के अपने बारे में क्या मानता है। दूसरा है साइकोलॉजिकल डायमेंशंस। जी हाँ दोस्तों, कि साइकोलॉजिकली वो अपने आप को, अपने बारे में क्या सोचता है, क्या मान रहा है। तीसरा है इंटेलेक्चुअल डायमेंशन। दूसरों से कंपैरिजन करते हुए अपने आप को इवेलुएट करता है कि उसकी इंटेलिजेंस कितनी है और उसके बेस पे अपनी self image को क्रिएट करता है। नेक्स्ट है स्किल डायमेंशंस। इसके बेस पे लोग अपने आप को सोशली और टेक्निकली इवेलुएट करते हैं कि उनको क्या आता है, कौन-कौन सी स्किल्स उसके अंदर हैं जो उसको आगे बढ़ने में, जीवन को और आसान बनाने में और किसी को हेल्प करने में सहायता कर सकती हैं, और उन स्किल्स के बेस पे भी अपनी self image को एक शेप देता है। नेक्स्ट है मोरल डायमेंशंस। मोरल डायमेंशंस में व्यक्ति अपने आप अपनी वैल्यूज और प्रिंसिपल्स के बेस पे कितना चल पाता है, अपने मोरल डायमेंशन से भी वो self image को डिजाइन करता है। नेक्स्ट है सेक्सुअल डायमेंशंस। जी हाँ दोस्तों, लोग अपने आप को इस सोसाइटी के अनुसार, अपने जेंडर के अनुसार अपने आप इवेलुएट करते हैं कि क्या मैं फिट हूं या नहीं, मैं किस तरह का दिखता हूं, क्या मैं सामाजिक पैरामीटर्स पूरे करता हूं या नहीं करता हूं। इन पॉइंट्स को भी ध्यान में रखते हुए वो अपनी self image को क्रिएट करता है। तो दोस्तों ये थे कुछ फैक्टर्स जो self image को इफेक्ट करते हैं और self image किस तरह से हमें हेल्प करती है, इस पे हमने आज डिस्कस किया। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और अगली वीडियो जरूर देखें, उसमें हम बताएंगे अगर आपकी self image डिस्टोर्टेड है तो उसको कैसे गेन किया जा सकता है, कैसे दोबारा रीडेवलप किया जा सकता है। हो सकता है टीचर्स, पेरेंट्स या इस सोसाइटी की वजह से आप अपनी self image को डिस्टोर्ट कर चुके हो, आप अपने आप को ही वैल्यू नहीं दे पा रहे हो। यदि ऐसा है तो अगली वीडियो मिस मत कीजिएगा, क्योंकि उसमें हम शेयर करेंगे कि कैसे अपने बच्चों की डिस्टोर्टेड self image को दोबारा ग्रो अप कर सकते हैं। मिलते हैं जल्दी ही। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे।